correct English grammar के कुछ sentences जो करेक्ट है और इनकरेक्ट है। इनकरेक्ट क्यों है, करेक्ट भी एक्सप्लेन करूंगा आपके सामने। तो देखिए, पहला सेंटेंस है she promised me that she will help me. यहाँ पर आप देखेंगे कि सीक्वेंस ऑफ the tense का एक नियम है कि पास्ट टेंस हमेशा पास्ट टेंस में ही चलता है। तो यहाँ पर अगर प्रॉमिस्ड है तो यहाँ पर ये विल नहीं आएगा, तो प्रॉमिस्ड की वजह से यहाँ पर क्या आएगा, वुड आएगा। She promised me that she would help me. तो अगर प्रॉमिस्ड है तो यहाँ पर विल नहीं आएगा, क्योंकि पास्ट का फ्यूचर से कोई कनेक्शन नहीं होता है। पास्ट इधर है तो इधर भी पास्ट आएगा। He gave me thank you at the end of the function. तो he gave me thank you है ना, तो गेव का प्रयोग अपन करते हैं कोई चीज़ देने के लिए, तो ये नहीं कह करके अपन कहेंगे he thanked me at the at the end of the function. I am a teacher एक स्टेटमेंट है और ये टैग क्वेश्चन है। तो tag question I am amn't I नहीं होगा, एमंट आई कभी नहीं होता। I am a teacher का टैग क्वेश्चन होता है aren't I. Every wheel of the bicycle is short of air. Bicycle के हर एक पहिए के अंदर आ, हवा की कमी है, यानी शॉर्ट ऑफ एयर यानी हवा कम है। तो एवरी का प्रयोग जिस फ्रेंड जैसे कि आपको पता है कि तीन या तीन से अधिक के लिए यूज़ होता है एवरी। तो चूंकि बाईसाइकिल के दो ही पहिए होते हैं इसलिए ईच व्हील, प्रत्येक पहिए में, दोनों में से पहिए, दोनों पहियों में each wheel of the bicycle is short of air, each का प्रयोग है इसलिए इज आया है। I saw him two years back, मैंने दो साल पहले उसे देखा। तो ये बैक शब्द है ना, ये गलत है, यहाँ पर अगो आएगा, ago. I saw him two years ago. I don't have some money. तो फ्रेंड्स आपको पता है सम और एनी का यूज़ के अंदर सम का प्रयोग अपन अफर्मेटिव सेंटेंस इन पॉजिटिव सेंटेंस में करते हैं और नेगेटिव और इंटरगेटिव के लिए अपन किसका प्रयोग करते हैं, एनी का प्रयोग करते हैं। I don't have any money, some money नहीं आएगा, एनी मनी आएगा। नेक्स्ट और अपन नेक्स्ट और अपन देखते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट देखिए, she is as rich as me. तो यहाँ पर आप देखेंगे कोई कंपेरेटिव करने को तुलना करते हैं किसी के लिए, तो यहाँ पर सी का मुझसे कंपैरिजन हुआ, तो ये तुलना जब कंपेरेटिव यूज़ में जब इस डिग्री का प्रयोग करते हैं ना, तो दोनों जो प्रोनाउन है ना वो सेम केस में रखा जाता है। तो सी के साथ आई रखा जाएगा, ना कि me. She is as rich as me, तो ये गलत है। और यहाँ क्या आएगा, she is as rich as I. You are faster than him, तो you are faster than him, you का कंपैरिजन किससे है, हिम से है ना, तो यू के साथ जो है ही आएगा। अगर योर से होता तो हिम होता। You are faster than he. Rama got married to Sita, तो यहाँ पर देखेंगे कि Rama got married to Sita गलत है, Rama got married with Sita. इसका एग्जाम्पल याद रखना, लड़की के साथ विद का प्रयोग होता है, लड़के के साथ टू का प्रयोग होता है। जैसे मान लो सीता के साथ विद है तो यहाँ पर आप देखेंगे रामा के साथ to, Sita got married to Rama, Sita की राम से शादी हुई। तो यहाँ याद क्या करना है कि लड़की के साथ विद और लड़के के साथ टू का प्रयोग करना है। नेक्स्ट इस सेंटेंस अपन और कुछ सेंटेंसेस देखते हैं। देखो स्पोकन इंग्लिश ग्रामर का मेरा ग्रुप है, early in the morning post डालता हूँ मैं यहाँ पर। यहाँ पर नेक्स्ट देखेंगे I am agree with you. तो यहाँ पर देखेंगे I am agree, ये जो सेंटेंस है ना फ्रेंड्स ये गलत है। I am agree नहीं होता, एग्री एक वर्ब है और प्रेजेंट टेंस होने की वजह से I am agree नहीं होगा, I agree with you, मैं तुमसे सहमत हूँ, I agree. अच्छा, मैं तुमसे सहमत नहीं हूँ, I am not agree नहीं होगा, I don't agree with you, मैं तुमसे सहमत नहीं हूँ। She is belonged to a poor family, तो यहाँ पर is belong ये गलत है, ये प्रेजेंट टेंस में ही रखा जाएगा। She belongs to a poor family, belongs present indefinite tense है, एस लगा है क्योंकि सी सिंगुलर है। अच्छा, she does not belong to a poor family, तो यहाँ पर डज not हो जाएगा। I am proud of you, तो ये प्राउड ऑन you है ना, ये गलत है, I am proud of you ऐसा आएगा, correct. I purchase this pen in ten rupees, तो इन टेन रुपीज़ फ्रेंड्स ये इन गलत है, मैंने ये पेन दस रुपये में खरीदा नहीं, मैंने इस पेन के लिए दस रुपये दिए पेन के लिए, तो फोर आएगा इसके लिए। I purchase this pen for rupees ten. What's the time in your watch, तो फ्रेंड्स इन your watch तुम्हारी घड़ी में क्या समय हुआ ये नहीं, समय किसी की जगह नहीं होता, तुम्हारी घड़ी के अनुसार या तुम्हारी घड़ी के हिसाब से क्या समय हुआ। What's the time by your watch, what's the time by your watch यानी तुम्हारी घड़ी के हिसाब से या तुम्हारी घड़ी के अनुसार क्या समय हुआ। He entered in the classroom, तो एंटर्ड इन का प्रयोग नहीं हुआ, he entered the classroom, उसने क्लासरूम में प्रवेश किया। एंटर का मतलब प्रवेश करना होता है, he entered the classroom. My exams are at hand, मेरी परीक्षाएं are at hand, at hand in सिर पर। अब हिंदी में तो कहते हैं मेरी परीक्षाएं सिर पर है, एट हैंड, लेकिन अंग्रेजी में ध्यान रखना फ्रेंड्स एट हैंड जैसा कोई फ्रेज नहीं होता है। तो वहाँ पर अंग्रेजी में फ्रेज होता है एट हैंड यानी बहुत नज़दीक है, हाथ पहुँचे जितना। तो my exams are at hand, at head नहीं, ये एट हैंड गलत है, एट हैंड यानी कि हाथ पहुँचे जितना नज़दीक है। नेक्स्ट अपन देखेंगे hard work is the key of success, तो ये गलत है friends, hard work is the key to, हमेशा ध्यान रखना की के साथ ऑफ का प्रयोग नहीं होता, की के साथ टू का प्रयोग होता है। Hard work is the key to success, ये की ऑफ गलत है। नेक्स्ट है practice makes a man perfect, तो प्रैक्टिस ध्यान रखना फ्रेंड्स, एक होता है प्रैक्टिस और एक होता है प्रैक्टिस। तो जो P R A C T I S E हो, ये प्रैक्टिस होता है ना, ये होती है वर्ब। क्या होती है? वर्ब होता है, इस, इसका ये मतलब क्रिया होता है, तो यहाँ पर क्रिया नहीं, यहाँ पर आएगी नाउन। तो प्रैक्टिस ये नाउन है, practice makes a man perfect, तो ऐसे ही नहीं होगा, शी ई होगा।
Two and two make four नहीं आएगा, two and two makes four. अब इसलिए आएगा कि, कि कोई भी चीज़, कोई भी कंपाउंड नाउन दो संज्ञा एंड से जुड़ करके अगर यूनिट बनाती है, कोई एक बनाती है, यूनिट इकाई बनाती है, तो यहाँ पर किसका प्रयोग हुआ, मैक्स का प्रयोग हुआ है, यानी कि प्रेजेंट डेफिनेट टेंस मान करके इसको एक वचन मान लिया गया है। Two and two makes four, यानी दो और दो मिला करके चार बनते हैं। नेक्स्ट देखेंगे फ्रेंड्स अपन correct english grammar का structure number series number post number seven है कि his mathematics is good, उसकी गणित अच्छी है, नहीं, his mathematics are good, ध्यान रखना, his mathematics are good. यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज़ और एक और है कि mathematics is an interesting subject, mathematics एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, लेकिन उसके साथ तो इज आएगा, लेकिन his mathematics are good, उसकी गणित कमज़ोर है। तो अगर मैथमेटिक्स की गणनाएँ जो है, गणनाएँ अगर उनकी कमज़ोर है तो इसलिए his mathematics are. अच्छा, next, the police is chasing the thieves, police चोर का पीछा करिए तो इज नहीं आएगा, पुलिस के साथ प्लूरल नाउन मान करके आर चेजिंग आएगा, police are chasing the thieves. The boys hostel are attractive, the boys hostel, देखो यहाँ पर आप देखेंगे एपोस्ट्रोफी एस है जिसका मतलब होता है का, तो the boys hostel का मतलब वो लड़के का हॉस्टल, जबकि हॉस्टल लड़के का नहीं होता, लड़कों का होता है, तो the boys apostrophe S plural के बाद एस के बाद लगेगा। बॉयज़ हॉस्टल तो एस पहले एपोस्ट्रोफी एस से पहले लग गया तो इसका मतलब लड़के का हॉस्टल, लेकिन बॉयज़ के बाद में एपोस्ट्रोफी लगा इसका मतलब लड़कों का हॉस्टल is attractive, आकर्षित है। What books do you like the most, कौन सी पुस्तक कौन सी पुस्तकें तुम्हें सबसे ज़्यादा पसंद है, तो यहाँ पर आप देखेंगे लाइक the most, ये जो the most है ना, the most का प्रयोग होता है सुपरलेटिव डिग्री से पहले, दरअसल ये सुपरलेटिव डिग्री है नहीं, तो मोस्ट का मतलब सबसे अधिक, मोस्ट का मतलब होता है अत्यधिक रूप से। तो what books do you like most, यानी कि तुम्हें कौन सी किताबें ज़्यादा अच्छी लगती है, तो यहाँ द नहीं आएगा, सीधा मोस्ट ही आएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। Who invented telephone, किसने टेलीफोन का आविष्कार किया, तो यहाँ पर आएगा who invented the telephone, telephone का किसने, यहाँ पर द इसलिए लगा फ्रेंड्स क्योंकि डेफिनेट आर्टिकल है और कोई आविष्कार इन्वेंशन से पहले द का यूज़ होता है। Higher we go cooler we feel, तो यहाँ पर आप देखेंगे जो कंपेरेटिव डिग्री होती है, कंपेरेटिव डिग्री के अंदर भी साथ भी द का प्रयोग होता है, तुलनात्मक रूप से लिखते हैं तब। The higher we go, जितना हम ऊंचे जाते हैं the cooler feel, उतना ही हम ठंडा महसूस करते हैं, तो the higher the cooler. Rama of Ramayana was an ideal king, Ramayan का राम जो था एक आदर्श राजा था। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ऑफ का यूज़ हुआ है, तो एक पर्टिकुलर किसी डेफिनेट किसी नाउन की बात हो रही है, किसी व्यक्ति विशेष की बात हो रही है, तो द लगेगा, the Rama of Ramayan, यानी कि रामायण के जो राम थे वो एन आइडियल किंग, एक आदर्श राजा थे।
Lata is better singer than Asha, Lata Asha से अच्छी सिंगर है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि लता is a लगेगा, Lata is a better singer than Asha, Lata Asha से जो है एक अच्छी सिंगर है, ए, क्योंकि लता सिंगुलर है इसलिए ए का यूज़ हुआ है। Water of this well is salty, इसका पानी, उस कुएं का पानी जो है सॉल्टी है, नमक वाला है, खारा है, तो खाली वाटर नहीं आएगा, दो वाटर लगेगा। अब आप कहेंगे कि वाटर लिक्विड है, लिक्विड ऑयल, वाटर, मिल्क, इनके साथ तो लगता ही नहीं है आर्टिकल। तो ध्यान रखना कि पर्टिकुलर स्पेसिफिक किसी की बात करते हैं अपन तो वहाँ पर ऑफ का यानी प्रेपोजिशन से कोई नाउन बनती है तो उससे पहले जाने वाले यहाँ पर द का यूज़ कर लिया जाता है। The water of this well is salty. He joined a six months course. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखेंगे एक सिक्स मंथ्स कोर्स, यहाँ पर जो सिक्स मंथ्स कोर्स है ना, एस लगाना ये सिक्स मंथ्स, ये गलत लगा है क्योंकि एक ये सिंगुलर नाउन में आएगा कि he has joined a six month course, six months नहीं, सिक्स मंथ कोर्स, छः महीने का कोर्स, छः महीनों का नहीं, छः महीने का, छः महीने कोर्स। लेकिन अगर इसी को कहेंगे कि छः महीने जो है कि एक अवधि लंबी होती है तो यहाँ यहाँ पर भी इसके इसको भी सिंगुलर में ही मान लिया जाएगा सिक्स मंथ्स, ठीक है ना। लेकिन ये कहें कि छः महीने बीत चुके हैं तब वहाँ पर अगर इसको नाउन बना रहे हैं, सब्जेक्ट बना रहे हैं, तो वहाँ पर जो है सिक्स मंथ्स have passed आएगा, हैज़ पास्ड नहीं आएगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट अपन देखते हैं correct english grammar आठवीं पोस्ट देखते हैं कि work at progress. Work at progress कभी नहीं होता फ्रेंड्स, यहाँ पर होता मैन एट वर्क, कार्य प्रगति पे। ध्यान रखना, कई बार पूछते भी हैं इसको, वर्क एट प्रोग्रेस, कार्य प्रगति पे नहीं, मैन एट वर्क यानी कि आदमी काम पर है, वर्क एट प्रोग्रेस नहीं होता है क्योंकि काम खुद थोड़ी ना होता, कोई ना कोई इसको करता है, इसलिए मैन एट वर्क आएगा। This is a five rupees note. तो फ्रेंड्स यहाँ फिर देखेंगे फाइव रुपीज़ नहीं आएगा, five rupee note, five rupee note. जिस तरह सिक्स मंथ कोर्स होता है ना, उसी तरह से फाइव रुपी नोट होता है, फाइव रुपीज़ नोट ये गलत है। Everyone is present beside Rohit, हर कोई रोहित के अलावा उपस्थित है। तो यहाँ पर आप देखेंगे बिसाइड का मतलब होता है समीप, पास में, के सहारे, लेकिन बिसाइड्स का मतलब होता है के अलावा, रोहित के अलावा हर कोई उपस्थित है। तो आप कहेंगे कि बिसाइड और बिसाइड्स कंफ्यूजन है, तो ध्यान रखना कि जिसमें एस अतिरिक्त होता है ना, एक्स्ट्रा होता है ना, उसका मतलब ही होता है बिसाइड्स। जैसे I sat beside a wall, मैं एक दीवार के सहारे बैठ गया, तो वो तो बिसाइड है, लेकिन बिसाइड्स अगर एस अतिरिक्त लगा दूं तो इसका मतलब होता है अतिरिक्त, यानी कि everyone is everyone is present beside Rohit, यानी रोहित के अलावा हर कोई उपस्थित है। Unless you don't work hard you won't succeed. Unless, अब यहाँ फ्रेंड्स ध्यान रखना, अनलेस का मतलब होता है if not, if not, इसके अंदर नॉट होता है, तो चूंकि सेंटेंस सामने से दिख रहा है ये गलत है, don't unless के साथ don't work तो आएगा नहीं, तो ये गलत है। तो इसका सही क्या बनेगा, अनलेस you work hard, जब तक तुम कठिन परिश्रम नहीं करते you won't succeed, तुम सफल नहीं होगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि अनलेस के साथ डोंट गलत है, अनलेस के साथ फिर आएगा प्रेजेंट डेफिनेट टेंस का अफर्मेटिव सेंटेंस, not नहीं आएगा इसके अंदर।
I read in class ninth, कुछ कहते हैं, कुछ बच्चे कहते हैं I read in class ninth, मैं नाइन्थ में पढ़ता हूँ, ये गलत है, रीड नहीं होता, स्टडी होता है। I study in class ninth, मैं नाइन्थ क्लास में अध्ययन करता हूँ। He came and sit near my near me, वह आई और मेरे पास बैठ गई। तो ध्यान रखना कि ही कैम एंड शिट नहीं आएगा, एंड से पहले जो वर्ब आती है ना वही एंड के बाद आती है। अगर एंड के पहले कम कम है, कम से है तो यहाँ सिट्स होता, एंड से पहले is coming हुआ है तो फिर यहाँ is sitting होता है। इस तरह से मतलब इधर जो वर्ब है ना वो उधर आती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कैम के इधर सेकंड फॉर्म है, सॉरी एंड से इधर कैम जो है सेकंड फॉर्म है कम की, तो यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म नहीं आएगी, फिर इधर भी सेकंड फॉर्म ही आएगी। तो ही कैम वह आया एंड सेट और बैठ गया, बाई मी यानी मेरे पास, नियर मी नहीं, बाई मी यानी मेरे पास आके बैठ गया। ही हैंग the towel, उसने टॉवल टांग दिया। तो यहाँ पर आप फ्रेंड्स देखेंगे कि हैंग की जो थर्ड फॉर्म, हैंग जो होती है जिसका मतलब टांगना, दो वर्ब होती है, एक होती है हैंग हंग हंग, एक होता है हैंग हैंग्ड हैंग्ड। अब दोनों बहुत इंपॉर्टेंट वर्ब है, ध्यान रखना कि एक हैंग होता है फांसी लगा देना, तो उसको कहते हैं हैंग हैंग्ड हैंग्ड। एक होता है फांसी लगा देना तो उसको कहते हैं हैंग हैंग्ड हैंग्ड। तो यहाँ पर अपन यहाँ देखेंगे कि फांसी लगाने वाला ये तो है नहीं, टॉवल टांग दिया तो टॉवल को कोई फांसी थोड़ी लगाते हैं, वो तो ऊपर टांग देते हैं, तो उसके लिए क्या अपन प्रयोग करते हैं, हैंग्ड गलत है यहाँ पर, ये दूसरी वाली वर्ब काम आएगी, I hung the towel. Hang की सेकेंड फॉर्म क्या है, हंग, इसका मतलब था टांगना। A lots of people dislike it, a lots of नहीं आएगा, a lot of people, lots of नहीं, a lot of people dislike it, है बहुत सारे लोग इसको डिसलाइक करते हैं। He is senior than me, he is senior than me यानी आएगा he is senior to me. Friends ये जो senior to, junior to, inferior to, superior to, ऐसी जो जो डिग्रीज होती है तो उसके साथ जो है वहाँ पर then का प्रयोग नहीं होता, टू का प्रयोग होता है। He is senior to me. अच्छा, she is a lady teacher, तो फ्रेंड्स ध्यान रखना लेडी टीचर कुछ नहीं होता है, विमेन टीचर, वुमन टीचर, इस तरह से लेडी टीचर गलत है। She is a woman teacher, lady teacher grammatically गलत है। तो फ्रेंड्स ये बहुत इंटरेस्टिंग करेक्ट सेंटेंसेस बताए मैंने आपको कुछ, लेकिन लोग अधिकतर इसका इनकरेक्ट यूज़ करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you for watching this video.